बॉलिवोड राइजिंग स्टार सुशान सिंग राजपूत के निधन को आज एक महीने से ज़ादा हो गया है सुशान सिंग के निधन पर आज भी यकीन कर पाना उनके फैन्स और परिवार के लिए काफी कटिन हो रहा है फैन्स और कुछ बॉलिवोड स्टार्स लगाता सुशान सिंग राजपूत की सुसाइड केस की सीबी आई जांच की मांग कर रहे हैं अब तक इस केस में दो दर्जन से ज़ादा लोगों से पूछताच की जा चुकी है वहीं अभी भी कई लोगों से पूछताच जारी है सुशान्त के फैन्स को अब उनकी आखरी फिल्म दिल बिचारा का बेसबरी से इंतजार है ये फिल्म 24 जुलाई को OTT प्लाटफॉर्म्स पर रिलीज होने के लिए तयार है इसी बीच सुशान्त को म्यूजिक ट्रिब्यूट देने की तयारी चल रही है सुशान्त सिंग राजपूत के फैन्स और बॉलिवुड सितारों को उन्हें भूल पाना काफी मुश्किल हो रहा है वहीं अब 22 जुलाई को दुपहर 12 बजे सुशान्त को म्यूजिकल ट्रिब्यूट देने के लिए डिजनी हॉट स्टार और सोनी म्यूजिक इंडिया ने एक कारेक्रम का योजन किया है इस कारेक्रम में इंडास्ट्री के कई दिगिज सिंगर हिसा ले रहे हैं इस कारेक्रम में आसकर अवार्ड विनिंग म्यूजिक कंपोजर और डारेक्टर एर रह्मान सहिच श्रिया गुशाल अरजीत सिंग, मोहिद चोहान, सुनीदी चोहान, शाशा तिरुपती, जोटिना और हिर्दिय गटानी भाग लेंगे बता दें, शुशान की फिल्म दिल बेचारा के गाने तारेगिन को श्रिया गुशाल और मोहिद चोहान ने गाया है, जबकि मसक कली को सुनीदी चोहान और हिर्दिय गटानी ने गाया है बता दें कि हाल में ही बॉलिवोड की फेमस सिंगर नेहा ककर ने भी शुशान सिंग की याद में उन्हें म्यूजिकल ट्रिब्यूट दिया था उन्होंने शुशान सिंग की फिल्म केदारनाथ का गाना जान निसाथ अपनी अवाज में गाकर उन्हें शुरुधान जली दी यही नहीं नेहा ने इस गाने को अपने यूट्यूब चैनल पर भी शेयर किया है आपको बता दें कि 34 वर्शिय सुशान सिंग राजपूत ने 14 जून 2020 अपने मुंबई वाले फ्लैट में फांसी लगाकर सुसाइड कर ली माना जा रहा है कि शुशान पिछले 6 महीने से डिप्रेशन में थे और मुंबई के ही डॉक्टर से उनका इलाज चल रहा था शुशान सिंग राजपूत हमेशा ही हमारे यादों में रहेंगे शुशान सिंग राजपूत का टैलेंट उनके फैन्स और बॉलिवोर्ड इतनी असानी से नहीं भुला पाएंगे शान पंजाबी की तरफ से शुशान सिंग राजपूत को हमारी एक छोटी सी शुरुधान जली सोतन तो शुटकारा फिल्मी याते मॉडलिंग केरियर हर जगा तो तोखा खादे पैन परा एक वर जरूर फोन करन अठानमे सासोतरा सी चौंतीक सोकनमे